किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोयाबीन की फसल में Basf Priaxor fungicide का उपयोग कब करना चाहिए, क्यों करना चाहिए और कितनी मात्रा में करना चाहिए। बहुत सारे किसान भाई इस फंगिसाइड का उपयोग हर साल अपनी सोयाबीन की फसल में करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे नए किसान होते हैं जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं होती है, तो उन किसानों के लिए इस वीडियो में आपको जानकारी दी जाएगी कि इसका उपयोग कब किया जाता है, क्यों किया जाता है, कितनी मात्रा में किया जाता है। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे स्क्रीन पर एक सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसान भाइयों, बात की जाए सोयाबीन की फसल के बारे में, तो सोयाबीन की फसल जब 40 से 45 या 50 दिनों के बीच में होती है तो उस समय पर हमारी फसल में कई प्रकार की फंगस का अटैक देखने को मिलता है। आपने देखा होगा आपकी फसल पर जो फूल आते हैं वो ऑटोमेटिक नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जो फूल का डंठल है वो ऑटोमेटिक गल जाता है, तो ऐसे में फंगस का अटैक वहाँ पर देखने को मिलता है। अब बात करें Basf Priaxor की, तो यह एक बहुत ही शानदार फंगिसाइड माना जाता है, खास तौर पर अगर आप सोयाबीन फसल में उपयोग कर रहे हैं तो। सोयाबीन फसल में इसका उपयोग बहुत सारे किसान भाई करते हैं और हर साल करते हैं। इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी किसानों को देखने को मिलता है। इसके अंदर दो टेक्निकल पाए जाते हैं, पहला पायराक्लोस्ट्रोबिन और दूसरा फ्लुक्सापायरोक्साइड। ये दोनों टेक्निकल बहुत ही शानदार टेक्निकल हैं और यह लगभग सभी प्रकार की फंगस को, चाहे कैसी भी फंगस आपकी फसल में लग रही है, उसको कंट्रोल करने में सक्षम है। यानी कि एंथ्राक्नोज, राइजोक्टोनिया, पोड ब्लास्ट, इसके अलावा पाउडरी मिल्ड्यू, डाउनी मिल्ड्यू, किसी भी प्रकार की फंगस अगर आपकी फसल में लग रही है तो उसको कंट्रोल कर सकते हैं। यह किसान भाइयों प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों प्रकार से फसल में फंगस को कंट्रोल करते हैं। यानी कि वर्तमान में जो आपकी फसल में फंगस है उसको तो कंट्रोल करेंगे ही करेंगे, साथ ही आने वाले 20 से 25 दिनों के अंदर जो फंगस आपकी फसल में आने वाली होगी उसको भी ख़त्म कर देंगे, यानी कि फंगस को आपकी फसल में नहीं आने देंगे। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट इन फंगिसाइड का मिलता है। लेकिन किसान भाइयों, इसके अगर खर्चे की बात करें तो इसका खर्चा थोड़ा ज़्यादा रहता है। इसका उपयोग लगभग 120 एम एल प्रति एकड़ की दर से फसलों में स्प्रे के माध्यम से किया जाता है। अब 120 एम एल priaxor की कीमत लगभग 800 रुपये से लेकर 1000 रुपये के आसपास तक रहती है। तो जो हर साल इसका उपयोग करते हैं वो किसान भाई तो इसका उपयोग करते ही हैं, लेकिन अगर आप नए हैं और इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आप इसका उपयोग एक बार करके देखिए, आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे।
जो किसान इसका हर साल उपयोग करते हैं उनका यह मानना है कि यह फंगस को कंट्रोल करने के साथ साथ फसल में फल फूलों को भी सुरक्षित रखता है और फसल को अच्छी ग्रोथ देता है, फसल में पिलासपन की समस्या दूर करता है। तो किसानों के अनुसार कई प्रकार के रिजल्ट Priaxor के मिलते हैं। अगर आप अपनी फसल में इसका उपयोग करते हैं तो आपकी फसल में सबसे मुख्य चीज़ तो सभी प्रकार की फंगस, चाहे वह छोटी मोटी या बड़ी से बड़ी फंगस होगी तो भी वह ख़त्म हो जाएगी। तो आप 120 ml प्रति एकड़ की दर से BSF के Priaxor का उपयोग स्प्रे के माध्यम से कर सकते हैं। और इसका स्प्रे करते समय ध्यान रहे कि स्प्रे करने के बाद लगभग एक घंटे तक बरसात नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसकी जो रेन फास्टनेस है वो एक घंटे की है। यानी कि स्प्रे अगर आपने कर दिया है और एक घंटे तक बारिश नहीं आती है तो फिर घबराने की बात नहीं है, फिर यह अपना काम चालू कर देती है। और अगर स्प्रे किया और तुरंत 10 से 20 या 25 मिनट के बाद बारिश आ जाती है तो फिर इसका असर उतना अच्छा देखने को नहीं मिलता है। तो ये चीज़ आप ख़ास तौर पर ध्यान रखें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे अकाउंट को फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।